नमस्ते एवरिवान, वेलकम तो दे प्रोजेक्ट लाडली, मेंस्ट्रेशन ओनलान ट्रेनिंग प्रोग्राम फर मिनी मेंस्ट्रोपीडिया मैं वेदही पगारिया, CEO at पगारिया वेलफेर फाउंडेशन, आप सब का हार्दिक स्वागत करती हो प्रोजेक्ट लाडली एक इनिशेटिव है पगारिया वेलफेर फाउंडेशन द्वारा जहां पे हम महावारी, मारिज, प्रेगनेंसी और वुमिन इंपाउम्मेंट रिलेटेड प्रोग्राम्स करते हैं रूरल और ट्राइबल पार्ट्स ऑफ इंडिया में फोकस होता है हमारा पगारिया वेलफेर फाउंडेशन 2019 में स्टार्ट की गई संस्ता है जो एक सेक्शन 8 नॉन प्रोफिट रेजिस्टर्ड कंपनी है और सेक्शन 12A और ATG के अंडर भी रेजिस्टर्ड है हमारा फोकस होता है चिल्डर्न और वुमेन इन रूरल और सेमी अर्बन एरियास को अप्लिफ्ट करना थू आर वेरियस प्रोग्राम्स जहां पे हम कम्यूनिटी लर्निंग सेंटर्स, टॉय लैब्रीज इस्टैबलिश करते हैं और प्रोजेक्ट लाडली के अंडर काम करते हैं करंटली हमारा अक्टिव प्रेजंस नौ स्टेट्स में है यह विडियो हिंदी में होगा दूसरे लैंग्विज इसके विडियो के लिए आप नीचे डेस्क्रिप्शन बॉक में लिंक ओपन कर सकते हैं फ्रोजेक्ट लाडली क्या है उसके फोर कोर पिलर मेंसुएशन जिसे हम बोढ़ते महावारी जिसके में प्रेगनेंसी के पहले और प्रेगनेंसी के बाद का नूटिशन के किड्स प्रवाइड करते हैं हम tailoring centers रांड करते हैं beauty tailoring centers, beauty parlors और computer learning centers for women Menstrupedia क्या है, Menstrupedia Aditi Gupta मैम और तूहिन पॉल सर के द्वारा चालू गई एक संसला है जो shark tank में भी cover की गई थी, वो लोग magazines बनाते हैं जिसमें से उनकी सबसे famous magazine है Menstrupedia जो कम से कम बहुत चारे regional local languages में भी available है यह एक comic magazine है जहां पर पूरा periods of puberty के बारे में दिखाया गया है तो इसके द्वारा हम यह sessions लेंगे कैसे लेंगे इसके उपर हम आपको training करेंगे यह वो ही magazine है जो आपको courier से आपके register address मिलने वाली है ठीक है? Mentoropedia So, Mentoropedia जो educational comic book से ही simplify करती है, बहुत easy होता है तो Project Lardly की partnership है Mentoropedia के साथ और उनकी books हम लोगों तक reach कराना चाते हैं, इसी के लिए आज हम सब यहाँ पे हैं मिल रहे हैं और यह program जो है, यह हम हिंदी में करने वाले हैं दूसरे language की training के लिए आप नीचे description box में जाके दूसरा language का वीडियो भी दे करते हैं अब हम क्या देने वाले हैं आपको इस partnership program ने सबसे पहले educational materials यह जो मैंने आपको mentoropedia की comic बताएं, यह आपको मिलने वाली है आपके address पे training और support, online training मिलने वाली है और continuous whatsapp पे support system रहेगा हमारी team के दुआरा awareness tools, posters और promotional materials मिलेंगे और additional awareness sessions करने के लिए monitoring tools मिलेंगे, guidelines और feedback मिलेंगे आपको, mechanisms की कैसे हमें feedback लेने और कैसे हमें monitor करना है यह project का impact, networking opportunities मिलेगी, एक दूसरे संस्ता से connect करने की opportunity मिलेगी जो भी लोग पूरे इंडिया पे इस पे काम कर रहे हैं, उनके साथ एक network बनाएंगे हम जहां हम पूरे connection बनाएंगे कि जो भी महावारी के उपर इंडिया में काम करना चाता है या कर रहा है उनका हमें एक network बनाना चाता है और ये project जब आप implement करेंगे, आप एक community में एक chance मिलते है आपको और engagement करने का तो on ground जाके काम करने का बहुत अच्छा मौका है ये workflow हम ये project को चार हिस्सों में divide करेंगे पहला हिस्सा है onboarding and training जहां पर आपको I think most of सबने आपने वो कर दिया है register करना है हमारे partnership form पर उदर आपके संसता की सारी details डालनी है फिर online training attend करनी है और उसी दौरान आपको magazines भी यहां से courier की जाएगी आपके address पर फिर आपको session लेना है offline sessions और magazines को distribute करना है बच्चो women's और girls के बीच में और फिर उनको documentation provide करनी है कि photos, videos और basic documentation जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे so simple है onboard होना है magazines मिलेगी उसका sessions लेना है और उसको documentation करके हमें भेजना है यह 4 steps में हम इसको divide करेंगे अब session, session क्या होगा, कैसे होगा उसका time table बनाया है हमने ताकि आपको problem नहीं हो और सारी points जो हमें cover करने हैं वो cover हो जाए so यह PPT भी आपको PDF format में आपको whatsapp groups में मिलेगा तो आप उसको भी refer कर सकते हैं और उसको कैसे करना है वो देखने के लिए आप ये वाला हमें हमें वीडियो आपको present करने हैं तो यह main points हैं जो sessions में हमें cover करने हैं सबसे पहले चीज़ जब हम awareness session करने जाएंगे तो हमें क्या-क्या लेकि जाना है क्या-क्या की तायारी करनी है तो सबसे पहले यह mensuropedia magazine जो आपको कुढर की गई है वो लेना है तो मैं चाते हूं कि आप एक bag बना ले जिसमें सारे items डाल दे ताकि आप कुछ बूलेंगे रहे speaker या mic अगर आपके पास available है तो बहुत अच्छा अभी मुझे नहीं पता कि आप लोग sessions कितने quantity कितने number of बच्चों या movements के साथ ले रहे हो किज़र किज़र लोग डिवाइड करते हैं किज़र किज़र लोग एक साथ सो दोसों को लेते हैं तो जैसे आपका arrangement है on ground availability permissions और आपकी सेर्यास में काम कर रहे हैं उसके हिसाब से आप इसको प्लैन करेंगे speaker और माइक हो तो बहुत अच्छ laptop projector अगर है तो आप इपीटी भी यूज़ कर सकते हैं हेलो पीरिट्स की विडियो है में इस्ट्रीपीडिया के दुवारे वह भी दिखा सकते हैं यह ना हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है मोर हम बीना उसके भी कर सकते हैं बीना लाइट वैन टेक्नोलोजी के बिना भी कर सकते हैं वाइफा इंटरनेट अगर है तो विडियो दिखाने के लिए या आप उनको आफ्लैंड डाउनलोड कर सकते हैं पैन पैंसिल नोटिंग्स करने के लिए फीडबैक फॉर्म का एक हम को हम आपको प्रिंट आउट साथ में भेजेंगे कुरियर जब भी हम आपको मैगजीन भेज रहें तो वह फीडबैक फॉर्म क्रिपया भरके हमें आपको फोटो कीच के देना है डिप्रोड़क्टिव सिस्टेम एं त्री होल्स का डाइग्रम जो है जो बुक में भी मेंशन है जो बुक में भी मेंशन है वह आपको बोर्ड पे ड्रॉ कर लेना है सेशन चालब होने के पहले अच्छा फोन या कैमरा चाहिए फोटोस क्लिक करने के लिए रेड मार्कर पैन या अलता चाहिए अगर रेड डॉट जब भी हम कोई session ले रहे हैं महावारी related या general कोई पी session आपको confident और comfortable हों आप अगर डरिंगे आप शर्माएंगे तो जो लोग हैं वो आपकी बात सुनने में थोड़ा हिचकी चाहेंगे तो आपको पूरा confidence दिखाना है speak in the language they understand अब आप जिस एरिया में काम कर रहे हैं वो एरिया में जो लेंग्वेज लोग समझते हैं आपको वो भाशा में यह session लेना है आप mix कर सकते हो Hindi, Bengali, Gujarati आपका crowd आप जानते हो तो उसके हिसाब से आपको यह कर लाए तो जब भी आपको यह session ले be comfortable and confident आप comfortable रहेंगे तो लोगों में interest आएगा आपको सुनने का आप अगर डर रहे हो अगर आप सोच रहे हो कि मैं कैसे बोलूंगा यह ठीक से होएगा यह नहीं चेहरे पर मुसकान और confidence रखो अच्छे से होगा speak in the language they understand वो जिस भाषा में बात करते हैं आपके beneficiaries जहां पे आप session ले रहे हो आप जिस एरिया को बिलॉंग करते हो वही भाषा में यह session लेनी की ज़रूद नहीं है आपको languages of magazine भी इंटराक्टिव रखो बीच में questions पूछो audience या public को भी उसको जवाब करने का उनको मौका दो have fun, relax रहो, tension मत दिखाओ face पे, be then friend, उनका friend और guide बनना है, एक teacher या एक presenter नहीं बनना है जहां पे आप से बोल रहे हो, बोल रहे हो, बोल रहे हो, as a friendship जैसे हम बाते कर देहें वैसे बाते करना है, अपनी stories आप सुना सकते हो, लोगों की stories सुन सकते हो, storytelling कर सकते हो, आपको शर्माना नहीं है, ये topic थोड़ा sensitive है, अगर आप ही sss शर्माओगे, या आपके face पे उजिजा करेगी, तो लोग भी नहीं पुलेंगे, sing, dance, shout, enjoy, जो आपका मन करें वो करो, be relaxed, be comfortable, session minimum एक से डेड़ गहंटा चलता है, उसके उपर भी आप ले सकते हो, अगर आपके पास capacity है, time है, permissions है, अब आते हैं, menstruation पे, महावारी क्या है, periods, पाली, बहुत लोग उसको happy birthday की नाम से भी बोल, तो session का सबसे first part होगा introduction, आपको क्या करना है, trainer का introduction देना है local language, आपके बारे में, जैसे, मैं वैदी पगारिया, पगारिया welfare foundation से आई हूँ, आज हम महावारी के उपर एक session लेने वाले हैं, और ये top session बहुत की interesting होने वाला है, तो क्या आप सब तयार है मेरे साथ session करने के लि फिर आप बात करेंगे partner NGO के बारे, आप जिस अंस्ता से आए हैं, उसके बारे में आप दो lines बोलेंगे, और क्या होने वाला है session को उसके बारे में बोलेंगे, उसके बाद हम करेंगे एक activity, icebreaker activity का मतलब क्या है, crowd में जितने भी लोग है, उनका सारा ध्यान आपके पास आ जा बिसिकली, एक relationship बन जाए हमके साथ, तो यह हम करते है, icebreaker activity, icebreaker activity में क्या करना है, आप जो trainum enter हो, आप कोई भी एक number बोलना है, एक से 10 के बीच में, एक से 5 के बीच में, और उतनी बार, एक ही रिदम में, पूरे crowd को clap करना है, जैसे, for example, अगर आपने बोला, दो, तो पूरे class को, पूरे crowd को, ऐसे clap करना है, दो बार, सब की clapping की अवाज, एक साथ आनी चाहिए, ठीक है, सब की clapping की अवाज, एक साथ आनी चाहिए, फिर आप number change करते जाओ, speed बढ़ाते जाओ, for example, एक, तीन, चार, दो, ऐसे करते जाना है, सब की clap एक साथ आएगी, और बीच में ही फिर भी लोग clap करेंगे, वो ऐसे से करेगा, तो यह एक गेम है, concentration का, coordination का, और unity का, जहां पर अब सारा focus आपके ऊपर आगया, आप जो बोड़े हो, crowd वो सुन रहा है, और उसे implement कर रहा है, ठीक है, तो यह activity, hardly कुछ एक दो मिनिट लेगी, यह हमें सब की बाद आपको questions करना जैसे मैंने बुलाया था, अपने sessions में हमें question answer कर से रहना है, questions, how are you, कैसे हैं आप सब, आप, आप में energy नानी है, आप में voice modulation नाना है, mic है तो very good, नहीं है, तो आपके capacity किस आप से बोलिये, how are you, कैसे हैं आप सब, so फिर आप बोलोगे, my name is this, we are having to have a fun learning session, क्या आपको पता है periods क्या होते हैं, क्या आप जानते हैं कि मासिक धर्म क्या होता है, तो और in person को जवाब नहीं देगा शायर, पर पूरा audience में से यसे group answers आपको आएंगे, उसके बार को जाएंगे growing up के बारे, वैसे ये book की magazine में, अलग-अलग pages दिये वहे हैं, जहां पर ये topics उनके index में दिये presentation बनाएं, तो जब भी आपको ये book मिलती है, सबसे पहले ये book को पूरी तरह से पढ़ लें, उसके बाद ये session attend करें, तो आपको और clarity आएगी, अगर आपने अभी तक ये book नहीं पढ़ी है, तो मेरा request है कि पहले ये book पढ़ लें, और फिर ये session पे आजाएं, growing up, बड़े ह होना क्या होता है, ठीक है, तो लड़कियों के बढ़ते उम्र में शारिरिक बदलाओं क्या आते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे, तो आपको क्या करना है, audience में से 4-5 लड़किया, women select करनी है, कैसे select करोगे, कोई एकदम छोटे height की, कोई लंबी, कोई थोड़ी मोटी, क थोड़ी कम वजन वाली, और उनको line से height wise आपको खड़े करना है, फिर आपको बलना है कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, हमारे body में क्या-क्या changes आने लगते हैं, हमारे chest area grow होने होता है, हमारे breast grow होते हैं, underarms में हमारे यहां पे बाल आने लगते हैं, pubic area जहां पे हमा हमें चिड़ चिड़ा पन होता है, कभी भी हमारे मूल कभी अच्छा होता है, कभी बिना वजय कभी अच्छा हो रहा है, कभी गंदा होता है, हमें attraction मैसूस होता है, दूसरे gender के against, तो यह सारी चीज़े होती हैं, जह हम grow बड़े होते हैं, तो आपको उन लड़कियों को demonstrate कर दिखाने की, देखो यह लड़की ऐसी है, अब भी बड़े होते होते हैं, ऐसी हो जाएगी, ठीक है, आपको weight में difference में आएगा, height में difference में आएगा, body figures में difference में आएगा, अच्छा, यह सब changes क्यों आ रहे हैं body में, यह सब changes आ रहे हैं, पियूश गरंथी के वज़े से, एक म age hormones release होते हैं, और हमारे body में यह changes आते हैं, आप उनको, यह changes कोई बिमारी नहीं है, यह एक hormones की वज़े से, आपके अंदर body के अंदर अलग-अलग changes हो रहे हैं, अब किसी के अंदर hormones जल्दी निकलते हैं, किसी के अंदर late निकलते हैं, किसी के hormones निकलने में imbalance होता है, तो इतनी होनी चाहिए, तो यह कोई problem नहीं है, यह एक normal phenomenon है, ठीक है, यह puberty changes का एक photograph है, फिर हम बताएंगे, periods के वारे, उसके लिए, जैसे मैंने बोला था, मैंस्रोपीडिया के द्वारा, hello period video है, अगर आप YouTube पे जाके सिर्फ सार्च करेंगे, hello periods, तो भी आपको सारे languages में video मि आप लिंक्स भी दे दिजे, नीचे description में भी लिंक्स डाले, अब वो लिंक खोल के भी ये video, चोटा सा video आपके session में दिखा सकते हैं, उसके बाद हम बताएंगे, three holes between the legs का concept, हमारे टांगों के बीच में तीन चिद्र होते हैं, session चालू होने के पहले, मैं suggest करूंगे कि ये diagram और reproductive system का डाइगरा, आप बोर्ड पे पहले से ही draw कर दें, ताकि आपका time भचेगा, या एक calendar का help ले, जैसे जैसे आप बाते करते जा रहे हो, आप session लेते जा रहे हो, पीछे वो ये सब आपके लिए draw कर दें, तो पहले मैं आप लोग को समझा दे ले, इसको कैसे समझा दे हमारे जांगो के बीच में, नाभी से नीचे का जांगो के बीच में वी जो बनता है उसका जो intersection है, उसकी जो joint है, ये वाला जो बीच का part है, इसको यहां पर तीन चिदर होते हैं, होल का मतलब चिदर, सो हर औरत, हर लड़ागी के ये तीन चिदर होते हैं, ये चीज फंड मूत्रमार्ग क्या बोलते हैं मूत्रमार्ग ऐसे आपको समझाना है होल नंबर वन होल नंबर वन यह है मूत्रमार्ग होल नंबर टू उससे थोड़ा बड़ा होता है योनी योनी होल नंबर थ्री जो योनी से थोड़ा चोटा होता है और एस चोटा हो ओ हैं वह है मलवार मलडवशी कर दो नाम नम्हों पूर मारवन को स्लीय को से अब आते हैं, hole number 3 पे, मल द्वार, मल का द्वार, तो यहांसे क्या निकलता है, मल, यानि कि, potty, जिसको हम बोलते, दो नंबर, है ना, तो hole number 1 से क्या निकलता है, सुसू, hole number 3 से क्या निकलता है, दो नंबर, या potty, अब hole number 2 है, yoni, yoni से हमारा period में, blood निकलता है, या जब हम pregnant होते हैं, किसी की delivery होती है, बच्चा कहां से निकलता है, yoni की mark से, वो कौन सा hole है, hole number 2, कभी-कभी pet card के भी निकाला जाता है, जिसको हम cesarean, c-section delivery बोलते हैं, normal delivery में, बच्चा निकलता है, hole number 2 से, और period, पहले आप diagram बनाएंगे, हर hole का नाम बताएंगे, मूत्रमार्ग, yoni, मनेदवार, ठीक है, उसके बाद में, हर hole में से, क्या निकलता है, बताएंगे, hole number 1, सुसू, hole number 2, बच्चा, या period, hole number 3, 2 number, या potty, ठीक है, speak aloud, आपको इसके साथ game खिलती जाना, आप जो से बोलोगे, hole number 1, hole number 3, hole number 2, जवाब आने दो audience से, फिर आप उल्टा बोलोगे, सुसू कौन से hole से निकलती है, जो सब लोग बूलेंगे hole number 1, potty कौन से hole से निकलती है, hole number 3, आप बीच में कोई लड़की को उठा के भी या और पूछ सकते हो, और आपको बताना है कि घर पे जाके, हर एक participant, अपने ये तीनों holes को feel करें, touch करके feel करें, उनका position analyze करें कि वो किदर है, ठीक है, बहुत ज़रूरी है, और तीनों holes को हमें साफ सफाई रखनी है, तीनों holes की अलग-अलग बिमारिया भी होती है, अगर उसको हमने ठीक से साफ नहीं रखा है, तो, holes का concept हमें पहले समझा, तो हमें हम समझाएंगे, अब हम बात करेंगे reproductive system के बारे, reproductive system क्या होता है, जैसे हमारे body में digestive system होता है, nervous system होता है, वैसे एक reproductive system होता है, जो नाभी से नीचे वाला जो हिस्सा होता है, और ये हर female body में इस type का reproductive system होता है, male का reproductive system अलग होता है, तो हर female body में अंडाशे होते हैं, left ovary and right ovary, left ovary and right ovary, ये किदर होता है, आपको नाभी के नीचे ऐसे खड़े हो के दिखाना है, कौन से? Left ovary and right ovary, ovaries का काम क्या है? अंडाशे, मतलब अंडे बना नाम, जैसे मुर्गत जो होता है, वो अंडे में से बाहर आता है, वैसे हम बोलते हैं, अंडाशे, left ovary and right ovary, ठीक है? अंडाशे, अंडाशे का काम क्या होता है? अंडे बाहर आते हैं, किस रस्ते से बाहर आते हैं? उस रस्ते को नाम बोलते हैं, अंडवाहिनी, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, फैलूपिन ट्यूब, तो अंडा जो है, इधर से भी एक अंडवाहिनी है, इधर से भी एक अंडवाहिनी, जिसको हम बोलते हैं गर्भाशय जिसको हम बोलते हैं यूट्रस और गर्भाशय के exactly नीचे होती है योनी जो हमारा कौन सा होल है? Hole number two. योनी है hole number two. तो गर्भाशय का काम क्या है? uterus जब भी sexual activity होती है जब पूरिश और स्त्री का जब वो मिलन होता है तो जब सीमन जाता है वहां से अंडे आते हैं तो अंडाशे में pregnancy होती है तो प्रेगनेंसी जब होती है या जब होने वाली होती है तो body क्या करती है अंडाशे के अंडाशे जो है अपने ऐसा एक V format में है ठीक है यह समझ लो ऐसा है तो अब body क्या करता है इसके आसपास जो है परत बनाता है एक boundary वाल बनाता है हमारे गाओं में भी घर है बंगले है सोसाइटी है स्कूल है सबके पास एक boundary वाल है उसको protection बनने के लिए तो अंडाशे भी क्या आप इस वीडियो में फोटो में दे करना है वो एंडोमेटरिम लाइनिंग के थुरू मतलब जो लाइनिंग बनाई है बोडी ने जो बॉंडरी वाल बनाई है बोडी में उसके थुरू उसको nutrition पॉट्स है तो बोडी तयारी करती है कि यह चीज हो सकती है तो मैं प्रिपेर्ड रहूं एक वाल बनाई है ठीक है अंडाशाय वरी प्रटक्टिव सिस्टम के पार्ट समझाना है अंडाशाय अंडवाहिनी गर्बाशाय और योनी तो आपको draw करना है diagram explain करना है अगर draw की जगह नहीं है तो ऐसे ही बता सकते हैं कोई problem नहीं है फिर questions पूछे उसके functions बताएं crowd में से किसी को बोलो कि आके समझाए उसको ठीक है और आप सेशन के time magazine लड़कियों को भी दे सकते हैं पहले ही ताकि वो भी आपके साथ-साथ magazine खोल के diagram अपने पास भी देख सकते हैं पर एक problem यह भी देखा है कि magazine दे दिया तो उनका ध्यान मैगजिन पढ़ने में जाता है आप जो बोल रहे हो नहीं समझ में आता है तो आप एक सबसे पहले demo session ले लिए जब आप यह training video देख रहे हैं और फिर decide करिए कि आपको magazine पहले देनी है या बाद में देनी है ठीक है periods क्या है periods एक process है बिमारी नहीं है process है जैसे हमारे body में सुसू आती है पॉट्टी आती है वैसी periods आते है सुसू पॉट्टी रोज आती है periods का time अलग होता है तो कोई भिमारी नहीं है periods को बोलते है महावारी वो एक process है जिसमें से blood और tissues बहार आते है योनी के mark से 3 से 7 दिन तक आते हैं किसी को 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन, 6 दिन, 7 दिन यह सब होता है तो uterus जो है वो अपने lining निकालती है जो boundary wall बनाई है अगर pregnancy नहीं होती है तो body को समझ में आता है कि यह जो मैंने यह परत बनाई है यह कुछ काम की नहीं है अगले मैंने अलग बनेगी नहीं बनेगी तो जो कूड़ा कच्रा है उसको निकालती है कोड़ी हम भी अमारे घर में पोचा मारते हैं क्यों मारते हैं कच्रा हो गया और उस त्रीश की जरुत नहीं अभी कच्रा है निकाल दो तो body भी सफाई कर रही है जो उसने यह परत बनाई है uterus में अब pregnancy नहीं हो रही है तो यह परत निकाल देनी है पीरेट्स एक healthy और natural process है यह कोई डरने वाली बात नहीं है महावारी कोई बिमारी नहीं है ठीक है और यह क्यों होती है क्योंकि आपके body के जो female hormones है वो function करना चालू करती है आपकी body एक मा बनने के लिए prepare हो गई है और fit है उसी के लिए यह हो रहा है जो मैरा hormone gland है जो मैंने से female hormones release हो रहा है यह एक sign है जब आपको पहला period आता है मतलब आपकी body fit है आपकी body ready है एक mother वाली stage में जाने के लिए it is the sign of woman की fertility usually periods आज के दिन में 10 से 13 साल के बीच में आ रहे हैं और period जो खतम होता है उसको हम बोलते है menopause जो आज 45 तो 60 यह के बीच में कभी भी हो रहा है initially जब period आते हैं वो irregular होते हैं हो सकते हैं किसी किसी को उसके बाद में और regularize हो जाते हैं usually मैं आपको इस diagram से समझा रही हो यह जो diagram है यह reproductive system है बस इसको अलब अलग दिन पर reproductive system कैसा दिखता है वो दिखा रही हो इसको हम बोलते हैं महावारी चक्र महावारी चक्र यह diagram भी आपके magazine में available है तो आपको क्या करना है पीरेड आता है क्यों आता मैंने बता दिया बॉडी ने परत बनाई है वो जो परत है वो अभी काम की नहीं है क्योंकि फ्रेग्डेंसी नहीं हो रही है तो वो खून की परत और टिशूस की परत उसको निकालनी है ठीक है तो क्या होगा अंडाशे तो हम आते हैं 6th day पर 6th to 12th day पर आप देख रहे हो second वाला पार्ट अंडाशे में एक अंडे का विक्सित होना तो usually अंडा अंडानु को बोल चकते हो यूशुली हर मेन आपका या तो लेफ्ट ओवरी में या राइट ओवरी में एक अंडा डॉमिनेंट होता है उसको बोलते हैं डॉमिनेंट फॉलिकल ठीक है वो अंडा विक्सित हो रहा है 6-11 दिन में फिर बारा से 16-17 दिन में वो अंडा बहार निकल रहा है फैलोपिन ट् चाता है और अंधुरुनी जो यूटरोस का अंधर का हिस tiet है वहां पर खून बंती जाते हैं अब अगर प्रेग्नेंसी मही थो अंडा मर जाता है 상 जिससे वह बच्चा बन सके, अंडे को sperm मिला नहीं, शुक्राणू मिले नहीं, जिससे वह बच्चा बन सके, तो वो जो अंदुरूनी परत है, वो टूटकर महावारी के रूप में, कहां से निकलती है, होल लंबर टू, योनी के माक से निकलती है, जिसको हम बोलते हैं, पीरे से, ठीक है, तो ये परत बन रही है, जाड़ी-जाड़ी-जाड़ी-जाड़ी हो रही है, फिर बच्चा नहीं हुआ, तो ये जाड़ी-जाड़ी-जाड़ी परत निकल रही है, ये जो प्रोसस है, ये ही पीरे, मेंस्ट्रूल साइकल बोलता है उसको, ठीक है, अब हम बात पीरिड में यूशुली हमें वीक्नेश फील होती है क्यों क्योंकि हम ब्लीड कर रहा है ब्लीडिंग ब्लीडिंग हो रही है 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 ब्लीड हो सकते हैं primary reason हो सकता है कि आपकी body enemy है मतलब आपकी body में iron की कमी हो सकती है iron क्यों चाहिए हमें blood में oxygen को circulate oxygen oxygen क्या है प्राण वाई हो blood से उसको पूरी body में circulation के लिए iron की जरुवत है hemoglobin जिसको हम बोलते हैं जिससे हमें पता पड़ता है तो हमें iron rich food खाना चाहिए जिसके अंदर iron की मात्रा जादा हो वह वाला खाना खाना चाहिए जैसे मटर, पालग, आलू, डाल, राइफ्रूट्स जो फिश खाते हैं वो फिश ठीक है तो iron बहुत iron से कमजोरी नहीं होगी अगर आपकी बॉडी में iron उच्छे होगी अगर सिर् तो बॉडी में जो oxygen का जो flow होता है वो बहुत अच्छा होता है ठीक है ना जिसे रोटी के साथ हम सबजी खाते है तो हमें लगता है कि हमारा पेड भरा है तो वैसे ही iron के खाने के साथ अगर हम विटामीन C वाला खाना जोड़ दे तो बॉडी में absorption of oxygen बहुत अच्छा होग तो खटा खाना iron food के साथ अगर हम खाएंगे तो हमारा hemoglobin भी अच्छा रहेगा iron भी अच्छा रहेगा और हमें weakness नहीं होगी जल्दी है हमें घर का खाना ही प्रेफर करना चाहिए बाहर का खाना अवाइड करना चाहिए जो local regional और seasonal जो आपके area में उगरा है जो local है और जो सीजन का special है जैसे सर्दियों में कुछ सब जहाती है मटर गाजर शल्गम यह सब खालो गर्मियों की जो सब जया फर्ल फूरूट उतने हैं वो सब खाओ और पानी और धूब परियाप्त मात्रा में हमें लेने चाहिए यह दूब भी बहुत important है ठीक है आते हैं next point में कि period में दर्द क्यों होता है सबसे बड़ी problem आज के दिन में कि period आते हैं चिड़ चिड़ापन दर्द हो रहा है पेड़ दुख रहा है क्यों हो रहा है यह सब सब्सक्राइब के बहुत normal है imagine करो कि हम पोच्छा मार रहे हैस क्यों के इसका mail धाली करना है मुझे तो जब मैं इसको निचोड़ रही हूं, तो इसमें pressure पड़ रहा है, इसमें cell पड़ रहा है, आप देखोगे हो कपड़े में कितने cell पड़ते हैं, तो वैसे हमारा यह uterus है, जब उसको अपनी परत निकालनी है, तो वह compress होता है, वह भी अपने आपको निचोडने लगता है, तो वह जब Axcub paraculture. सबके बोड़ी अलग है सबके पीरियर अलग है तो सब का दर्द भी अलग होगा सेम हो सकता है क्या नहीं तो किसी को जीना दर्द हो रहा है पिंकी को जाता दर्द हो रहा है तो चिंकी को टेंचन लेने की ज़रत नहीं कि मुझे तो दर्द ही नहीं हो रहा है मैं तो बिमार नहीं हूं या चिंकी को दर्द कम हो रहा है पिंकी को जादा हो रहा है तो पिंकी को टेंचन नहीं लेना है मुझे जाता दर्द हो रहा है बा पाला पार्ट, लोवर स्टमक, लोवर अब्डोमेन, यूट्रिस जा पांट्राक्ट होता है, तो पेन होना स्वाभाविक है, ये कोई बिमारी नहीं है, ठीक है, तो ये चीज़ अब ऐसे एक्स्पेरियंट करेंगे, सबकी बोडी अलग है, सबके होर्मोन्स अलग है, सबका पीरिड अलग है, तो सबका पीरिड का दर्द भी अलग होगा, पीरिड का experience भी अलग होगा, तो इसको solve करने के क्या तरीक है, एक तो बहुत सारा पानी पीना है, पीरिड में सबसे बड़ी गलती हम जब करते हैं, वो है पानी कम पिते हैं, क्योंकि बार-बार हमें और बहुत घंदा लगता है, तो ये चीज नहीं करें, और बहुत लोगों की आदित होती की पीरिड़ा अत्य ही पेट पकड़ के सो जाएंगे, पूरी दिन, पूरी रात सोते रहेंगे, वो भी नहीं करना है, थोड़ी सी वॉक करें, तो आपकी पेट को अच्छा लगेगा, हमां के muscles को थोड़ा exercise होगा, ठीक है, तीन yoga pose हैं, जिसके बारे में हम बात करेंगे आगे, वो आपको demonstrate करके दिखाने है class में, आप तीन volunteers को लेगा है, तीनों को एक-एक pose बता दे, ये pose में ऐसा है, वो हम उसके बारे में बात करेंगे, गरम पानी की थेली से सेख किया जा स है, थेली नहीं है, तो कोई बाटल में आप गरम पानी रख सकते हो, लोठे में गरम पानी रख के पेट पे सेख कर सकते हो, खा सकते हो, अगर unbearable pain हो रहा है, कोई दूसरा option ही नहीं है आपके पास, बेटर है कि लोकल को एक बोक्टर से पूच के ही ले, और ये दोरान नॉ हटा खाने का मन करता है, किसी को आइस्क्रिम खाने का मन करता है, बैसे ही पीरिड में भी आपको ऐसे कुछ खाने का, किसी को बहुत ज्यादा खाने का मन करेगा, किसी को बिलकुल कुछ ने खाने का मन करेगा, सब के साथ अलग-अलग reactions होंगे, बिलकुल सही बताता है कि ज या जैसे देखो ये परत निकल रही है उने के माग से तो उसको तुरह स्क्वीज होना पड़ेगा तो दर्द होगा हो सकता है अब आते हैं तीन पोस पर फर्स पोस है चाइल्ड पोस में हम बच्चों के जैसे जमीन पे बैठते हैं हाथ पूरे नीचे रहते हैं सिर पूरा न पूरा पोस कर रहा है तो यह भी बहुत अच्छा एक्सराइज है योगा पोस है जैना आता है बटरफ्लाइब जहां आपके पूरे इनर था इसको खोल रहे हैं इसको ऐसे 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 सिर्टितली आसन कर रहे हैं ब्लेड सर्कुलिशन अच्छा जाएं तो हर लड़की हर और हर वुमेन को यह तीन पोस रोज करेगी तो उसके पीरेट्स रेगुलर भी हो जाएंगे पीरेट्स में दर्द भी कम होगा पीरेट्स का एक्स्पीरियंस भी अच्छा होगा और उसकी रिप्रोड़क्टिव सिस्टम हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होगा तो हर एक पोस दो दो मिनिट भी क्या तो छे मिनिट लगेंगे उस से जादा का ये काम नहीं है तो सुबह दो फार शाम सुबह करो तो बहुत अच्छा पाकि जब भी टाइम मिले हर लड़की को हर वुमेन को ये पोस करना चाहिए ठीक है ओके तो ये हमें हैबिट बनानी होगी तो जो भ फारग मिला है हो सके तो आप लोग भी अगर रेगुलर वो स्कूल में जा रहे हैं कर रहे हैं तो इसको एक रेगुलर एक्सिसाइज रूटीन का इक पार्ट बनाए मौर्निंग असेंबली का अगर पार्ट बना सकते हैं तो वहरी गुड नथिंग लाइक इट बॉइस भी दाना प्हें तो एक मेन डाइगरम बनाए बेसिकली के पाड कैसे यूज किया जाता है कपड़े का पैड कैसे यूज किया आता है यूशली वह पाड जैसे ही यूज किया जाता है। तेम्पॉन है, पिए फीरिड पैंटी है, कैसे यूज किया जाता है। ओल मुझर 1, 2, 3 तीनों क वर हो जाता है। कि जब को को पालीन के पादे निकालना पड़ते हैं कि पट्ट मेंस्ट्ट shark और टैंपॉइज है वह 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 सीधा यह ज़स्ञा जालास को झालने के यह इक हो सब माते हैं पिरिड में वहसे वह तो कैसे सट यहाई जीन करना है pra से पहली चीजrics wash your hands wash your hands अपने थो अपने हात थो तॉयलेट जाने के पहले और टॉयलेट जाने के बाद अपने हाथ थो नहीं थो पानी से थो ठ्लीन यॉर थो ठीक है लिएद्स वाउश है चॡ़ा है च्डीरिं के तोरा विकास अप अंदर जाके वो पैड को आप निकालोगे एवरी छे घंटा आपको मिनिमम छे घंट बदलना है किसी किसी को जाधा ब्रीडिंग अगर होती है तो तीन से चार घंटे में भी पैड बदलोगे तो अच्छा है बैड बदलने का मतलब क्या होता है उसको नि नूस्पेपर हें तो उसके ऐसे पेड पोल्ड बना के रख लें और इसके अंदर यह जो यह पैड जो है इसको अंदर है डाल के Jul यूज पड और तो या उसको एसे ऐसे फै producer करके कि इसको रएड ऊप्र आप करके जब लगें कि पेरिडगे टैयर रखेड चाहिंज तो जब स्कूल में भी अगर आपको पैड को लिए करना है और आपीं यह को आपको सोछ पैडर को पखरकिंड या और सीध में अगर सूपी जगह है तो वहां पे रखेंगे। फिर आपको क्या करना है। सवच्छ पैड को साइड में रखके, पूराना जो पैड है, जो यूस प्रौप कर सकते हो, प्रॉफट ऑ्र और ये एक खोल किया। है तिक है। पिर इसको जैसे हम रार्षयम की दुपार में पुढ़की बाँदते हैं। यह बन गई पुढ़ी इसको खुल रही है कि मैं हाथ में रख रही हूं। खुल रही है नहीं खुल रही है। बच ऐसे फोल्ड करके डाश्मिन में डाल देता है अब इससे क्या होता है जब वो कच्रा वाला कच्रा हिलता है तो जब भी हमस्पोस करें प्रॉपर उसको ऐसे इंटर लॉग करें दिखे रहा है आप सबको इंट्राउक करूं करके पैट, डबल निउस्पेपर ले लो तो प्रॉबलम नहीं होगी, यह खुड रहा है अभी, इस खुड रहा है, खुड रहा है, नहीं खुड रहा है, तो ऐसे पैट करने हैं, तो यह आप लिए नियूस्पेपर कोई कैसा जैसे नियूस्पेपर है इसी को ऐसा रोल किया एक बार और उसको कैसे रोल करना है वह आप दिखा सकते हो तो यह पैकिंग कैसे करना है वह बहुत जरूरी है मिनिमम और कोई कपड़ का पैड यूज कर रहा है या कपड़ा यूज कर रहा है उसको प्रॉपर धूप में सुखाना है गीला यूज नहीं करना है बात्रूम के कोई खोने खप्चे में उसको नहीं सुखाना है उसको प्रॉपर धूप में सुखाना है ठीक है दिन में कम से क करना है अपनी बड़े को साफ सुतरी रखनी इस अपनी प्टिकोट लगिंग अंडर गां में और बेंटी कोड अजक को अच्छार सुखाकर के भीला नहीं लआप नहीं का प्रưởng में आप ये मत सुचो और आज लगिंव प्रक भी यह लगी जाएगी मैं वापस के पहन लेती हूं नहीं दूलेवे कपड़े पहने शुस्सू पॉट्टी जाने के बाद अपने जो तीनों होल्स है उनको अच्छे से दोएं सूखने दे गिला गिला पे एकदव पानी ज़र्ने दे भी सिके लिए और ये तीनों होल्स में आपको दोने के लिए सर, शेंपू, निर्मा, डबल बी, साबून ये इस्तमाल नहीं करनी है, आजकल बहुत सारे क्लिंजर मिल रहे हैं, वजाएना को साफ करने के लिए, वी वाश, ये सब की कोई ही जरौत है, साधा स्वच्च पानी, इनफ है, चलेगा, अब ऐसा भी हो सकता है, कि कावल ले लोगे, हैंकरचीफ ले लोगे, कॉटन ले सकते हो, अगर आपके वाज कॉटन है, कॉटन ले सकते हो, और उसको ऐसा फोल्ड करके पैड बना सकते हो, आपने पहले रुमाल ले लिए, उसको ऐसा लंबा फोल्ड कर दिया, कॉटन है या एक और रुमाल है, उसको जैसे यह चोटी सी अगर रुमाल है मेरे पाद, उसको मैंने इसके अंदर डाल दिया, इसको इसे फोल्ड कर दिया, ये मेरा छोटासा पैड़ बढ़ी है, ठीक है, इसको हम चड़ी के अंदर, पैंटी के अंदर ऐसे रखके जा सकते, स्कूल में पीरेट्स आ गया, आपकी प प्रटन वाला आइडिया है, और अगर आप कोई जैकेट पहनते हो, दुपटा है, तो उसको आप आपके कमर पे बांद लो, अगर कोई स्पॉड लग भी गया, तो आप उसको चुपा सकते हो, दूसरा आइडिया है कि, हम ये करते हैं स्कूल में, जो अपने स्कूल बैग ह होते हैं, वो लंबे-चोटे होते हैं, तो अगर पीछे दाग लग गया, तो स्कूल बैग को लंबा कर लो, आपका जो बाम एरिया हो, और आपकी दाग दिखेंगे, तो आप वो भी कर सकते हो, बट बी कैरफू, आपके वाले, उसके बारे में अभी सिखेंगे, एक दिन ब्लीडिंग होई, चार दिन के लिए, ठीक है, तो पीरिड आया, एक सारी को ब्लीडिंग होई, चार दिन के लिए, ठीक है, और मेरी मेंस्ट्रोल साइकल कितने दिन में आती है, मुझे यूजिली पीरिड्स कितने दिन में आती है, मेरी मेंस्ट्रोल साइकल कितने दि तो 28, 29, 30, 31, 32, तो 32 देस के बाद मुझे वापस पिरिड आज जाएगा, तो अगर यह मैना 31st August का है, 1 August को आया है, तो usually 1 या 2 या 3 September तक मुझे पिरिड आ जाएगा, ठीक है, आपको अपना एक पैड किट रेडी रखना है, पैड किट का मतलब क्या होता है, पिरिड किट ले सकते हैं, जैसे कि मैं बताती हूँ आपको, आपको एक पीरिड किट हमेशा रेडी रखना है, आपकी बैग में, अगर आप कॉलेज जाते तो आपके बैग में, ऑफिस जाते तो एक पीरिड किट ओफिस में ही आपकी डेस्क के मारें जिए, एक चोटा सा जोला ले चैंज करने जाना है, आपको न्यूस पेपर ढूबने की जरूद नहीं, आप किसी के घर गए, कितना इंबर्सिंग होता है, जीज़ी निस पेपर है कह मुझे पैड से हुआ है, आप किसी फ्रेंड के घर गए, या बहुत बारह आसा होता है, बाथ बात रूम में चला जात ठीक है तो पैड को एड से रखके ऐसे तीन चार किट्स बना लो वो पोटली में डाल दो न्यूस्पेपल डाल दो एक्स्टा एक साबुन रख लो एक एक्स्टा पैर ऑफ अंडर्वेर रख लो ताकि गंदी गिली होगे गंदी होगे तो चेंज कर सकते हो और सबसी जरूरी अगर आपको पिरेट जा रहे हैं इसका मतलब यह नहीं है कि आप स्कूल और फिर कॉलेज काम पे छुट्टी में अनलेस आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है आप चल फिर नहीं सकते हो तो बात अलग है बट यह दर्थ वरे टाइम में राता है फिर चला जाता है फिर वापस वरे टाइम कभी-कभी आता है तो इसका मतलब यह नहीं कि आपके रूटीन काम करना छोड़ दो आप बस बैठ जाओ आराले करें यह नहीं ठीक है यह आपको पीरेट ट्रैकिंग आप ऐसे बना सकते हो कितने दिन ब्लीडिंग हुई तो उसे एक आइडिया भी के डांस कर सकते हो आप ढल सकते हो सामी गाना कोई भी गाना लाफ्इंग योगा कर सकते हो जूंबा अक्तिविटी साते हो शामिघ करो साथ में पांच मिनिट दो सब कीच भूल जाओ और इनज्क लगं पर इसके ऐसे डांस आक्तिविटी के साथ हम एक यह अशन खर्थमmed लिए तो okay नहीं तो बाद में पर फोटो जी लेनी है। ग्रूप फोटोस लेनी है। चाहिए। हम आपको फोटोज का सैंपल दाल देंगे वीडियो का वी पुछ सैंपल दाल देंगे आपको चैसी यह है। अब मैगजीन के साथ दर्माव फोटर रखनी है, ऐसे नहीं रखनी है, इतना नीचे भी नहीं चला दा है, this is fine, this is also fine, this is fine, group photos, school का नाम हो, school के भार, वो सब चलेगा, फीडबैक वीडियो ले सकते हो, आप थोड़ा सा, कि टीचर्स को कैसे लगा, आप पेरिंट्स को भी इन् close-up photo magazine के साथ, close-up photo magazine पढ़ते हुए, close-up photo कुछ सोचते हुए, ठीक है, कुछ reels बना सकते हो, बनाना है तो, और अगर आप लोग आपकी social media पे upload कर रहे हो, आपकी NGO के, आपकी personal पे, तो हमें tag करना ज़रूर समझे, पगार्या welfare foundation, add the rate, पगार्या wf, सारे social media पे available है, अगर आपके पास local newspaper, media, news, channels का tie-up है, तो आप उनको भी पहले inform कर सकते हो, और उधर आप project लाडली by पगार्या welfare foundation अभी Mumbai mention कर सकते हो, ठीक है, और हमें ये सारी details, आप हमें email, drive link, dropbox, telegram, whatsapp, कैसे भी बेच सकते हो, कोई problem नहीं, उसके बाद आपको क्या एक documentation sheet बनानी है, ठीक है, यहाँ पर मैं नहीं expect कर रही कि मुझे एक-एक लड़गी या एक-एक वुमेन का नाम, phone number चाहिए, नहीं, for example, आपको 200 magazine भीजी है, तो आपको क्या करने हो, 200 magazine आपने किदर गिदर बाटी, किदर आपने 30 बाटी होगी, किदर 50, किदर 100, किदर 20, तो कब बाटी, किदर नाके इसका blank format भी हमें भीज देंगे आपको, वो आपको हमें फिल करके देना है, whatsapp group, telegram, email, कुछ भी चले, और यह होने के बाद आपको feedback questions ले, आपको क्या करना है, group में, तो यह आप photo session के पहले ही ले लो, या थोड़ा देम बाद में ले लो, आप decide करो, कि योनी सरफ का सामानिय बात है क्या, अब योनी सरफ जो है, वो है vaginal discharge, vaginal, जैसे मैंने बोला, whole number one से क्या निकलता है, urine, whole number two से पच्चा, period जया vaginal discharge, जो normal है, जैसे हम आख से आसू टपकते हैं हमारे, कान से wax निकलता है, नाक से कभी कड़ा कड़ा नरम निकलता है, वैसे vaginal discharge निकलता है, unless वो smell नहीं कर रहा, dark color नहीं, हम कहां से पेशाप करते हैं, आपको answers के options भी देना है, public को बोलना है, जैसे हम कौन बनेगा करोड़पती कहलते हैं वैसे, बस निया पर दो यह options है, मूतरमार्ग या योनी, तो लोग सब बोलेंगे मूतरमार्ग, अगर वो गलत बोल रहे हैं तो आप ये question को re-explain करें, हमें मासिक धरम कहां से आता है, मूतरमार के योनी से, योनी से, urinary tract infection से बचने के उपाय है, खूब पानी पीना और आगे और पीछे से पॉसना, सही है या गलत, सही है, urinary tract infection मतलब गोल नमर वन की बिमारी, UTI, तो उसके लिए क्या करना है, से भरपूर होता है, vitamin C, हम कितनी देर में sanitary pad बना चाहिए, 6 गंटा, 8 गंटा, 6 गंटा, क्या आप अपने आस-पास के period positive माहूल बनाएंगे, ठीक है, और आप make sure करें कि जब आप ये question पूच रहे हैं, किसी को बोलिए, किसका एक video record करें, तो वो हमारे लिए भी एक impact question video बन है, सारे items जो भी हमें लेके जाना है, जैसे newspaper हो गया, एक pad हो गया, demonstration करने के लिए, flex हो गया, banner हो गया, magazine हो गया, फिर setup, जगह पे जाके आप पहले ही board पे सारे drawings कर ले जाप को करने हैं, समान खोल के रख ले, magazines को divide कर ले हैं, फिर session करें, एकदा मों खुले से, enjoy करें, और फ impact questions, after the impact questions, we have made, impact questions के बाद, हमने आपके लिए एक simple link tree link बनाया है, जहां पे सारी information एक ही link में आपको available की गई है, तो चलिए उसको दीखते हैं, तो यह link tree का link से दिखता है, proposal details, application form, proposal details, click करेंगी, तो proposal आपको मिलेगा, जो आपको whatsapp पे share भी किया गया होगा, application form है, जो I think आप सबने भरा है, training 50 presentation, यह वाला जो PPT है, वो यहां को click करने से मिल जाएगा, then training recorded session, recorded training session आपको यहां से click कर सकते हैं, feedback form पे इसको click कर सकते हैं, आपको feedback form मिल जाएगा, क्या-क्या है, वो में explain करते हैं, वाट्साप डारेक्लिक लिंक टू टीम, इस पे click करेंगे तो डारेकली हमारी टीम को whatsapp जाएगा, ठीक, अब आपको यह link tree slash project ladle, तो आपको यह link पे click करना है, proposal details open करेंगे, तो आपको proposal दिखेगा, if you open application form, तो आपको application form दिखेगा, training ppt presentation open करेंगे, तो आपको यह पूरा ppt pdf format में available किया गया है, जो आप easily download कर सकते, training recorded session पे link करेंगे तो आपको recorded session मिलेगा, feedback form पे link करेंगे, तो आपको यह feedback form का pdf मिल जाएगा, branding kit में अदर देखते हैं क्या क्या है, branding kit में आपको हमारे logos मिल जाएगे, तो अगर आप logo folder पे click करेंगे, तो प्रोजेक्ट लाडली का लोगो, प्रोजेक्ट लाडली भी तो गारया welfare foundation का लोगो, और सिफ गारया welfare foundation का लोगो, अब जाते हैं, samples में आपको sample photos का एक pdf मिलेगा, तो देखता हो उस type की samples photos कीच नहीं है, ठीक है, सेशन, सेशन का अगें PPT भी दर दिया वाए, और वीडियो में, वीडियो इन वीडियो इन अल दे लाग्विजेस आपको मिलेंगे, अगर आप लेस्ट होगे, बेंगॉल, इंग्लेज, गुजदाती, कनौड़ा, मल्यालम, माराथी, कुझापी, कमेंतिल, को आप इजर से डाउनलोड कर सकते हो, वाट्साप निंग डारेक्ट टीम करो, तो डारेक्ली हमारी टीम को वाट्साप का आपको बटन ओपन हो जाएगा, वेबसाइक करेंगे तो वमारा वेबसाइट और नीचे हमारे सारे सोशल मीडिया चानल्स और ईमेल दियाएगा, ठीक है, तो यह आपको वाट्साप में भी शेयर किया चाहेगा, ओके, यह अलता वला अक्टिवोटी जहापे हम हाथ में ग्रेंट डॉर्ट मारते हैं, जहापे हम बोलते हैं, यह रिप्रेजंट करता है, मैंशी ब्लॉड, रेड डॉर्ट चैलेंज है, नो शेम इन टॉकिंग पिरिएट इसके साथ अब भी गुरूफ फोटो भी टोटेंगे, और इसको हम और अभी इंडेप्ट ट्रेनिंग किट बना रहे हैं, जहां पे हम एक रिप्रोडॉर्टिव सिस्टेम का मॉड्डिल डालते हैं, तो यह हमारा फेस्टू प्रोसेस है, और इसके अंदर हम इंडेप्ट जाते हैं, मैंस्ट्रोल हाइजीन सेशन कैसे लेना, तो जो भी इसके लिए इंडेस्ट है, पहले हम यह फेस्ट बन पे मैंस्ट्रोपीडिया का प्रोजेक्ट करते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे, और इस समबड़ी इंट्रेस्टेड, आप हम से कनेक कर सकते हैं, आपके इंफोर्मेशन दे, और लोगों को यह जाएं कि पिरिट एक बिमारी नहीं है, पिरिट एक नॉर्मल लाशी फेनॉमेन है, और तो मैं एक्सपेक्ट करती हूँ आपसे, और तो जो हमने टाम टिपल बनाया है, प्रोपोजल में उसको मेंचन भी किया है, उसको आप फॉलो क करेंगे, आपको session लेना है, photos, videos लेनी है, basic documentation हमें provide करनी है, और अगर आप social media पे upload कर रहे हैं, तो हमें tag करना है, और और कुछ सवाल हैं, तो आप हमें connect कर सकते हैं, thank you so much, namaste, let's build a period positive India, thank you.